Subscribe नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे? Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya Apni Rasoi. आज मैं आपके साथ आलू और चने की तरी वाली सब्जी की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो आइए देखते हैं ये आलू और चने की तरी वाली सब्जी कैसे बनेगी। आलू और चना की तरी वाली सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर 200 ग्राम चना ले रखा है। चने को हमने ओवरनाइट के लिए भिगो दिया था, चना अच्छे से फूल गया है। और ये हमने छः आलू ले रखे हैं। अब हम चना और आलू को रखेंगे बॉयल होने के लिए। उसके लिए हमने यहाँ पर कुकर लिया है। कुकर में हम चने को डाल देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे दो ग्लास पानी। हमें पानी इतना डालना है कि चने अच्छे से डूबे रहें पानी में। हमने यहाँ पर नॉर्मल वाटर लिया है, आप चाहें तो यहाँ पर गर्म पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे हाफ टी स्पून नमक। नमक डालने से चने अच्छे से गल जाते हैं। और इसी के साथ में हम रख देंगे आलू को बॉयल होने के लिए। आलू को हम डायरेक्ट नहीं रखेंगे, हम इस तरह से किसी कटोरी में करके रखेंगे ताकि आलू एकदम से न गल पाएँ। अब इसे हम रख देते हैं तीन विसल आने तक पकने के लिए। पहले इसे हम हाई फ्लेम पर पकाएंगे, फिर उसके बाद हम इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे लगभग पाँच मिनट तक। और ये देखिए हमारे आलू और चने दोनों अच्छे से बॉयल हो चुके हैं। मैं आपको दिखाती हूँ। और ये देखिए चने अच्छे से बॉयल हो गए हैं और ये मैश करने पर मैश हो जा रहे हैं। अब हम सब्जी बनाना शुरू करेंगे। उसके लिए हमने यहाँ पर कुकर को रख दिया है गर्म होने के लिए। इसमें हम डाल देंगे फाइव टेबल स्पून के लगभग सरसों का तेल। आप चाहें तो इस सब्जी को कढ़ाई में भी बना सकते हैं। हाफ टी स्पून जीरा डाल देंगे। जीरे को अभी हम चटकने देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे दो बारीक कटे हुए प्याज और कुछ लहसुन की कलियां चॉप की हुई। अगर आप लहसुन और प्याज नहीं खाते हैं तो आप लहसुन और प्याज को इसमें स्किप कर सकते हैं। बिना लहसुन और प्याज के भी ये सब्जी बनके तैयार हो जाएगी। अब इसमें हम डाल देंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च की क्वांटिटी आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग रहेगी, जैसा तीखा पसंद करते हो। हरी मिर्च डालने के बाद हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और हम प्याज में बढ़िया सा गोल्डन कलर आने तक इसे अच्छे से भून लेंगे। और ये देखिए हमारे प्याज में बढ़िया गोल्डन कलर आ गया है। इसी के साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे तीन बारीक कटे हुए टमाटर। टमाटर डालने के बाद हम इसे प्याज के साथ में मिला लेंगे और फिर बाद में हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसालों को। हम इसमें ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम इसमें बहुत सिंपल मसालों का ही इस्तेमाल करेंगे। और ये देखिए हमने टमाटर को दो मिनट तक अच्छे से भून लिया है। टमाटर हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून हम इसमें ऐड करेंगे स्वादानुसार नमक।
नमक हम ध्यान से डालेंगे क्योंकि हमने चने को बॉयल करते समय भी नमक डाला था। अब इसमें हम ऐड करेंगे वन टेबल स्पून धनिया पाउडर। अब हम सारे मसालों को अच्छे से मिला लेंगे और इन्हें मिलाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून हींग। हींग डालने से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है सब्जी में और हींग हमारे डाइजेशन के लिए भी फ़ायदा करती है। हींग डालने के बाद हम सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे लगभग पाँच मिनट तक। और ये देखिए हमने मसालों को अच्छे से भून लिया है, मसालों से अच्छी सी खुशबू भी आने लगी है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे बॉयल किए हुए चने को। चने को ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मसालों के साथ में भून लेंगे। और ये देखिए हमने अच्छे से चने को पाँच मिनट तक भून लिया है। इसमें से बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे उबले हुए आलू को। आलू को हमने मोटे पीस में काट लिया था। आलू को आप बॉयल करके ही इस सब्जी में डालिएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अब हम आलू को भी अच्छे से मसालों के साथ में भून लेंगे। और ये देखिए हमने आलू को भी मसालों के साथ में अच्छे से भून लिया है। इसमें से बहुत अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे पानी। पानी हम इसमें डाल रहे हैं डेढ़ ग्लास के लगभग। पानी की मात्रा को आप अपनी आवश्यकता के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा पतला और गाढ़ी आप ग्रेवी चाहते हो। अब हम ढक्कन को लगाकर इसे रख देते हैं दो विसिल आने तक पकने के लिए। हम इसे हाई फ्लेम पर दो सीटी आने तक पकाएंगे, फिर उसके बाद इसे हम पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे। और ये देखिए हमारी सब्जी पक के तैयार हो गई है। कुकर अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम इसे खोल लेते हैं। और ये देखिए हमारी सब्जी बनके तैयार हो गई है। अब हम सब्जी को अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया डालने से सब्जी में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है और टेक्सचर भी। हरा धनिया डालने के बाद हम इसे एक बार फिर से मिला लेंगे और मिलाने के बाद हम सब्जी को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप इस सब्जी को रोटी, पूरी, पराठे या फिर प्लेन राइस के साथ में खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा और साथ ही अगर आप हमारे चैनल में नए मेहमान हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा इसी तरह की नई वीडियो देखने के लिए। और मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आगे आप कौन सी नई रेसिपी देखना चाहेंगे।
और अपने एक्सपीरियंस मेरे कमेंट सेक्शन में शेयर करें। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी एक नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.